हेलो दोस्तों, welcome to थारो Panther. आज के हमारे गेस्ट हैं भवानी राजपूत। आज हमारे साथ वो खिलाड़ी जिन्होंने कबड्डी के जरिए अपने स्ट्रगल को ओवरकम किया और हमें दिया एक चैंपियनशिप विनिंग जर्नी। जी हाँ भवानी जी, अब शुरू करते हैं।
जी बिल्कुल।
भवानी भाई, पहला सवाल यह है कि आप अपने बचपन की जर्नी बताइएगा।
मैं बेसिकली एमपी स्टेट से हरदा डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला हूँ। वहाँ पर मेरे पापा किसानी करते हैं और हमारी जॉइंट फैमिली है, तो बहुत बड़ा परिवार है, उन्हीं के साथ पला बड़ा हूँ।
तो जब आईआईटी की तैयारी आप इंदौर में करने के लिए गए थे, घर वालों ने आपने फोर्स करके भेजा, तो फिर आप कबड्डी में कैसे आए?
मैं कबड्डी में इस तरीके से आया कि वहाँ मतलब इंजीनियरिंग कॉलेज में ज्वाइन कर चुका था थर्ड ईयर तक, और मेरी हाइट अच्छी थी, तो हाइट के कारण दोस्तों ने बोला कि चलो कबड्डी खेल तू, मतलब कॉलेज नोडल होते हैं ना, तो उसमें कबड्डी खेलने के लिए मुझे बोला कि यार तेरी हाइट अच्छी है, बोले चल तू कबड्डी खेलना, गिरेगा भी तो पॉइंट आ जाएंगे। तो इस हिसाब से मेरी कबड्डी जर्नी स्टार्ट हुई। मैं कॉलेज नोडल खेलने गया, लेकिन वहाँ पर सिलेक्शन नहीं हुआ। तो फिर मैंने अपना सिलेक्शन के लिए मैंने क्लब ज्वाइन किया था वहाँ पर इंदौर में, विक्रम स्पोर्ट्स क्लब। उसके बाद धीरे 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 उस वहाँ टूर्नामेंट खेलने गया, तो मेरा इंटरेस्ट अपने आप कबड्डी में आता गया और वहीं से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई।
पर जब फैमिली वालों को पता चला कि भवानी आईआईटी की तैयारी की जगह कबड्डी की तैयारी कर रहा है, फिर रिएक्शन कैसा था घर वालों का?
तब रिएक्शन ऐसा था कि उनको pro kabaddi में जब तक सिलेक्शन हुआ तब तक पता ही नहीं था कि ये कबड्डी खेलता है।
इस बीच में तो पता नहीं चलने दिया घर वालों को।
नहीं, सिर्फ वो
पर जब वापस चलता आप क्या सोचते हैं वो?
अब पता चलता था, प्राउड फील करते कि हाँ pro kabaddi में खेल रहा है बच्चा, टीवी पर आ रहा है।
तो वो आईआईटी का दौर जो था बिल्कुल एकदम पीछे छोड़ दिया।
वो तो पूरा बिल्कुल।
तब आप पहली बार सीजन फाइव में जब एनवाईपी में आपका सिलेक्शन हुआ टीम pro kabaddi के लिए, तो आपकी फीलिंग और घर वालों की फीलिंग कैसी थी?
उस टाइम में बेसिकली एक मैंने कैंप के लिए गया हुआ था, कबड्डी कैंप के लिए, तो घर वालों को बता कर गया था कि मैं वहाँ पर मेरा कैंप लगा हुआ है कबड्डी का एक महीने का, तो मैं वहाँ जा, जा रहा हूँ। उसके बाद फिर हमारा फेडरेशन कप हुआ इंदौर में, तो वहाँ पर परफॉर्मेंस अच्छा हुआ, तो उसके बाद सिलेक्शन थे एनवाईपी के सिलेक्शन, वहाँ से मेरा pro kabaddi में सिलेक्शन हुआ। तो स्टार्टिंग में तो घर वालों को मैंने बताया कि हाँ मेरा सिलेक्शन हुआ है, तो उनको मतलब ठीक है बोले हो गया है, लेकिन फिर जैसे ही जैसे फ़ोन आने स्टार्ट हुए रिलेटिव्स के और इनके, तो उनको लगा कि नहीं कुछ अचीव किया है बच्चे ने, कुछ नया किया है।
सीजन सिक्स और सीजन सेवन में चुनौतियाँ आई, आपका जो सिलेक्शन नहीं हो पाया, तो वो फेस आपने कैसे?
उस टाइम क्या हुआ एक्चुअल में सीजन फाइव में मैं परफॉर्मेंस नहीं दे पाया था, तो सीजन सिक्स में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ और ऐसी सीजन सेवन में भी सिलेक्शन नहीं हुआ। तो उसके बाद मैंने जबलपुर एकेडमी ज्वाइन की, स्टार एकेडमी जबलपुर, वहाँ पर जाकर तैयारी की दो साल कंटिन्यू। उसके बाद फिर सीजन एट में मेरा तमिल थलाइवाज में सिलेक्शन हुआ।
तो तब आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही थी।
तब भी ठीक ठाक ही थी।
पहले सीजन वन, सीजन फाइव से सीजन एट में तो बेटर ही रहे,
हाँ, सीजन सी, हाँ सीजन फाइव में चार पॉइंट थे, सीजन एट में पचास पॉइंट थे।
इंक्रीज तो हुआ ना।
हम्म।
जो भी लास्ट जो नेशनल्स हुए थे, नेशनल ट्रॉफी गैदरिंग में, उसमें आपकी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी रही। हुआ एमपी टीम से आप सबसे बेस्ट प्लेयर थे, तो आप उस दौर को कैसे देखते हैं?
उस दौर को इस तरीके से देखता था कि मैंने दो साल बहुत मेहनत की थी अपने ऊपर और अपनी स्किल फिटनेस के ऊपर। तो मैंने सोचा कि अब जाकर मुझे मतलब pro kabaddi वापस खेलना है, तो इस उससे मेरा परफॉर्मेंस नेशनल में भी और अच्छा आया।
तो आपने जो, जो बीच में जो लॉकडाउन टाइम पे और बीच में जो समय आपको मिला उसमें आपने बहुत ज़्यादा हार्डवर्क किया।
बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क किया था उस टाइम मैंने। एक्चुअल में सीजन मतलब जो फर्स्ट लॉकडाउन लगा था तो उस टाइम मैंने रेस्ट पे था, घर पर था, लेकिन जो फर्स्ट लॉकडाउन के तुरंत बाद मैं जबलपुर एकेडमी वापस गया और सेकंड लॉकडाउन पूरा मैंने वहीं पर बिताया।
हाँ, जैसे ही आपको पता चला कि आपका नेशनल एमपी टीम के लिए सिलेक्शन हुआ तो क्या फीलिंग थी उस टाइम? आपने क्या सोचा, क्या थॉट सबसे पहले आपके दिमाग में आया कि मुझे नेशनल में जाके क्या करना है, अपनी टीम को कहाँ तक लेके जाना है, अपनी परफॉर्मेंस कैसे देखते हो आप?
मैं उस टाइम बस यही देख रहा था कि हाँ मुझे अच्छा करना है बस, कुछ भी हो जाए, क्योंकि यहाँ पर अच्छा नहीं किया तो मैं, हाँ मुझे बेस्ट परफॉर्मेंस देनी है। अगर यहाँ अच्छा नहीं किया तो मेरा pro kabaddi में सिलेक्शन नहीं हो पाएगा।
तो बस वहाँ जाके नेशनल में जाके आपने खाली pro kabaddi देखी है, ऐसा नहीं सोचा कि एशियाड आ रहा है या कुछ आ रहा है कि उसके लिए भी मुझे अपने आप को बेटर करके दिखाना है कि मेरा सिलेक्शन भी एक इंडिया टीम के लिए हो।
यदि मैं नेशनल में अच्छा परफॉर्मेंस करूंगा तो एशियाड हंड्रेड परसेंट खेलूंगा ही खेलूंगा। इसी तरीके से मैंने नेशनल का पहले सोचा कि पहले नेशनल में अच्छा परफॉर्मेंस दूं फिर एशियाड।
आप फिर से सीजन एट में आपने फिर से एंट्री की, ऑप्शन में आए, फिर आपकी वेट लगी, आप तमिल तलाइवा टीम के लिए सिलेक्शन आपका हुआ, तो उस बीच आपकी तैयारी और आपका फोकस मतलब कैसा था कि आ, कि मैं फिर से लीग में आ गया हूँ तो मुझे भी क्या करना है क्या नहीं करना है?
बेसिकली मैं फिफ्थ सीजन में जब खेला था तो मैं मेंटली प्रिपेयर बिल्कुल नहीं था pro kabaddi के लिए। सीजन एट में आया तो मैं मेहनत तैयारी वापस हर चीज़ को मतलब डबल करके आया था और मेंटली भी प्रिपेयर होके आया था कि नहीं मुझे इस सीजन खेलना है।
सीजन नाइन में Jaipur Pink Panther के साथ आने के बाद जो चैंपियनशिप विनिंग आपने ली उसका आप हिस्सा रहे टीम का, तो वो फेस कैसा था?
वो फेस ऐसा था, उससे पहले मैं सीजन फाइव और एट में खेला था तो टीम क्वालिफाई नहीं हो पाई थी। उस टाइम मतलब सीजन नाइन में फर्स्ट टाइम क्वालिफाई हुई टीम, तो मुझे बहुत अच्छा लगा और उसके बाद हम ट्रॉफी भी जीते और उसमें मेरा भी योगदान रहा, तो उसकी खुशी कुछ और ही थी।
तो आप अपनी परफॉर्मेंस और ट्रॉफी से संतुष्ट रहे?
नहीं, परफॉर्मेंस से तो संतुष्ट नहीं था जितना और परफॉर्मेंस आना चाहिए था। इस साल और बेटर करने की कोशिश करूंगा उसके लिए मैं।
ऐसा कोई आपकी याद में क्लोज मैच जिसमें आपकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़रूरी कुशल टाइम का पॉइंट चाहिए था और आप पॉइंट लेकर आए, कोई ऐसी मेमोरी?
हाँ, 2-3 मैच ऐसे ही रहे हैं, जैसे पटना पायरेट्स वाला एक मैच था हमारा, जिसमें मैं लास्ट बचा हुआ था और 30 सेकंड बचे हुए थे और डू और डाई रेड थी, तो उसमें उस रेड में मैं पॉइंट लेके आया था और फिर हम वो मैच जीत गए थे। तो पहला मैच वो था, एक गुजरात वाला मैच था, उसमें भी मतलब जहाँ पर रेडरों को पॉइंट नहीं लग रहे थे वहाँ पर टाइम पे पॉइंट ला कर दिए मैंने, वो भी मैच हम जीते फाइनली। ऐसे 2-3 मैच रहे हैं।
सीजन टेन में फिर से आपको रिटर्न किया है Jaipur टीम ने, तो आपको कैसा लग रहा है और रिटर्न होने के बाद आप क्या आपकी अपेक्षा है कि मैं इस बार टीम के लिए क्या करूं और मुझे क्या करना चाहिए?
मैं सीजन 10 में वापस वही जर्नी रखना चाहूँगा जो पिछले साल हम जीते, तो इस साल भी उस उस जीत को बरकरार रखे, फाइनल जीते हम। और पिछली बार जो गलतियां हुई है उनको ध्यान रखते हुए आगे वो गलतियां ना करूँ और अच्छा परफॉर्मेंस और अच्छा परफॉर्मेंस दूँ मैं अपनी टीम के लिए।
टीम में जो लास्ट टाइम जो टीम थी Jaipur की, मैक्सिमम वही टीम अभी रिटर्न हुई है, सभी वही प्लेयर्स हैं, तो आपकी बॉन्डिंग कैसी है टीम के साथ?
टीम की बॉन्डिंग पिछले साल से ही बहुत अच्छी रही है, टीम कंटिन्यू जीतते आई है, तो हम मतलब सभी का एकजुट होने के कारण ही टीम जीती है और वही जर्नी अभी भी स्टार्ट है कि टीम इकट्ठी है और सभी एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं। यदि किसी की गलतियां होती है तो वो बताते हैं, किसी का प्लस पॉइंट है वो बताते हैं, आपको क्या करना है क्या नहीं करना है।
2020 में जब आपकी कोहनी में चोट लगी थी और आपने अपनी फैमिली को पता नहीं चलने दिया, तो वो कैसे आपने रिकवर किया और फैमिली को भी नहीं पता चलने दिया?
एक्चुअली हुआ क्या था, 2020 में एक लोकल टूर्नामेंट खेलने गए थे हम, तो वहाँ पर मेरा एल्बो डिसलोकेट हो गया था। तो उसके बाद वापस हम जबलपुर आए, वहाँ पर प्लास्टर चढ़ा, तो घर वालों को थो बाद में मतलब एक दिन उन्होंने वीडियो कॉल किया, तब पता चला कि नहीं इसको चोट लगी है या ऐसा।
तो जब घर वालों ने वीडियो कॉल की, उनको पता चला कि तेरे को चोट लगी है, तो उन्होंने क्या सवाल पूछा और तूने क्या जवाब दिया?
उनको उस टाइम मैंने बताया कि हाँ थोड़ा सा एल्बो डिसलोकेट हुआ था, तो उसके कारण फिर बोले कि नहीं, बोले अब ये कबड्डी छोड़ तू, कबड्डी इससे अच्छा पढ़ाई कर रहा था तो वो एक जॉब वॉब कर।
अच्छा, ये था।
हाँ।
जब घर वालों ने ये बोला कि तू जब चोट देखी उन्होंने कि कबड्डी छोड़ के तू पढ़ाई कर ले कर ले, तो फिर तूने कैसे उनको कन्विंस किया, कैसे समझाया उनको कि नहीं मेरा जो गेम है, जो मेरा फोकस है, जो मेरा फ्यूचर है वो कबड्डी के अंदर है, तो उनको कैसे समझाया तुमने?
मेरा पहले से ही स्पोर्ट्स में बहुत मन लगता था। मैं स्टार्टिंग से ही स्पोर्ट्स में स्पोर्ट्स से ही इतना जुड़ा हुआ हूँ कि बस बता नहीं सकता। और जब चोट लगी तो घर में पापा जी का और मतलब जो चाचा जी, जॉइंट फैमिली है तो सभी का सपोर्ट रहा है, बस मम्मी और नानी थोड़ा उसमें वो करते थे कि यार चोट लगती है और शरीर में एक बार यदि कुछ हो गया तो फिर वापस प्रॉपर पहले जैसा नहीं होगा। इसके कारण वो बोलते थे कि कबड्डी वबड्डी छोड़।
तो अभी जैसे कि अभी जो खेलते हो, अभी कभी कोई चोट वोट हो जाए तो फिर आप भी क्या बोलेंगे वो?
अभी भी मम्मी तो यही बोलती है, बोले कि इस इस कबड्डी से अच्छा आप जॉब पकड़ो कि कबड्डी कब तक 2-4 साल का है, उसके बाद वापस यदि कुछ ज़्यादा कम हो गई तो चोट दिक्कत हो जाएगी।
ये समझाया नहीं कि जो मैं दो चार साल जो मैं जॉब में जो एक कई साल में कमाऊंगा वो अभी मैं एक दो चार साल में कमा लूँगा।
वो उनको भी पता है, लेकिन वो ये वो वही बस वही बात है, वो यही बोलते हैं उस टाइम भी कि पैसे तो तू कमा लेगा, लेकिन यदि हाथ पैर यदि कुछ ज़्यादा लग गई, कम लग गई तो उसके वो वापस पहले जैसे नहीं होंगे।
पर चोट तो कहीं भी कभी भी लग सकती है ना, चलते चलते भी आवाज़ अगर लग जाती है, ऐसा नहीं कि कबड्डी में ही चोट लगती है, चलते भी लग जाती है, ऐसा कुछ नहीं समझाया कभी।
हाँ। एक एक्चुअली मैंने यही समझाया उनको कि आप चलते-चलते वो रोड पे एक्सीडेंट हो जाता है, उनके हाथ पैर फ्रैक्चर हो जाते हैं या बेसिकली कोई गिर गया, चलते-चलते गिर गया, तो उसमें हाथ पैर टूट जाते हैं। तो मेरा तो खेलते हुए टूटते हैं, तो थोड़ा ऐसा उनको प्रॉपर बताया और बताया भी कि फिटनेस, शरीर स्वस्थ रहता है।
ऐसा कौन सा प्लेयर है अपनी टीम Jaipur Pink Panther में कि जिसके साथ आपकी बहुत अच्छी बॉन्डिंग है?
साहुल कुमार है एक लड़का हमारी टीम का ही, तो उसके साथ मेरी बहुत अच्छी बॉन्डिंग है। उससे हँसी मज़ाक और सब कुछ उसके साथ होता है।
सब कुछ उसके साथ होता है।
<laughs> सब कुछ नहीं है।
ये सब कुछ आप उसके साथ बात शेयर करते हैं, सब कुछ हंसी मजाक।
हाँ, हाँ, और क्या।
तो आप अपनी जो हेड कोच संजीव बालियान जी और सेकंड कोच अरुण कुमार जी, उन दोनों से आपने क्या सीखा है और आपको कैसे बताते हैं?
उन्होंने मेरी छोटी-छोटी मोमेंट जो बताया है कि आप यहाँ से अटैक ले या यहाँ पर खेलें। मैं बाहर से खेलता हूँ, थोड़ा और अंदर से खेलो, हाइट का थोड़ा कहाँ फ़ायदा मिलता है, कहाँ नुकसान होता है। या आपका 1 या 2 टैकल भी हो जाएगा तो उससे कोई दिक्कत नहीं, आप एक ही बार में उस चीज़ को कवर कर दोगे। तो उन चीज़ों को छोटी-छोटी चीज़ें उन्होंने जो बताई है उनको मैं अपने गेम में इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ।
हर किसी प्लेयर का एक आइडल होता है, तो आपका वो कौन प्लेयर है या कोई एक्टर है, कौन आपका आइडल है जिसे आप मानते हो कि हाँ यार मेरा यही हीरो है?
अ, मेरा आइडियल अजय ठाकुर हैं। उनको मैं सीज़न 5 में उनके साथ जुड़ा था, तो उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला मुझे।
अभी जो नए बच्चे कबड्डी में अपना भविष्य बनाना चाह रहे हैं, फ्यूचर बनाना चाह रहे हैं, यंग टैलेंट जो है, उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहते हैं?
अ, कबड्डी वैसे बहुत पॉपुलर गेम हो गया है, तो उसमें आजकल बहुत ब्राइट फ्यूचर है बच्चों के लिए भी। बस उनके लिए एक ही मैसेज रहेगा मेरा भी यही कि ज- किसी भी गेम में जुड़े, आप कबड्डी हो या किसी भी गेम में हो, आप कंटिन्यू रहें। कंटिन्यू रहोगे तो ही आपको उसका फल मिलेगा, नहीं तो आप कंटिन्यू नहीं रहोगे तो आप उसका वो नहीं मिलेगा।
मतलब कि आपको पाने के लिए फुल हार्ड वर्क करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
जो नए बच्चे हैं अभी, तो उनको आप कैसे मोटिवेट करना चाहेंगे कि वो अपने आप को फिट रखें और किसी भी स्पोर्ट्स में जाएं तो उसके लिए फिटनेस कितनी ज़रूरी है?
फिटनेस आजकल किसी भी गे- कोई भी गेम हो, फिटनेस सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप यदि आप फिट रहोगे, आप पूरे फिट रहोगे तो आप अपना गेम में 100% दे पाओगे। फिट नहीं रहोगे तो आप 100% नहीं दे सकते। तो इसलिए सबसे ज़्यादा फिटनेस ज़रूरी है और नए बच्चों के लिए एक डिसिप्लिन सबसे मेन होता है।
कि डिसिप्लिन में रहें और ऊपर से मतलब कंटिन्यू रहें किसी भी गेम में।
फैंस के लिए आपका क्या मैसेज है?
बेसिकली अब चार साल बाद वापस हम Jaipur खेलने जा रहे हैं हमारे होम ग्राउंड में। बारह से सत्रह जनवरी को हमारा Jaipur में मैच रहेगा, तो वहाँ पर पेटीएम इंसाइडर पे हमारे फैंस को टिकट मिल जाएगी और वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आकर हमें सपोर्ट करें और हम उनके लिए जीतने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे।
सबसे ज़्यादा टफ आपको कौन सा डिफेंडर लगता है?
सुनील हमारी टीम का राइट कवर।
अपनी प्लेइंग स्टाइल को एक शब्द में बताइए।
मैं अग्रेसिव थोड़ा खेलता हूँ, लेकिन उसके साथ साथ थोड़ा कूल माइंड होके भी खेलना चाहता हूँ।
आप एक कबड्डी प्लेयर नहीं होते तो क्या होते?
इंजीनियर होता।
पहली सैलरी से आपने क्या किया?
पहली सैलरी मैंने मम्मी पापा को दी कबड्डी में, जो मुझे तीन हज़ार रुपये मिला था, तो मैंने अपनी <laughs> किसी को नहीं।
दोस्तों को मिठाई नहीं बांटी? मम्मी का खाना या पापा की तारीफ?
मम्मी का खाना तो बहुत अच्छा है, लेकिन पापा की तारीफ कम मिलती है, तो वो भी दोनों।
ऐसी कोई खूबसूरत जगह जहां आप जाना चाहते हो?
गुलमर्ग जाना चाहता हूँ।
दोनों में से कोई एक सबसे favourite team, Jaipur king Panther या Tamil Thalaivas?
JPP.
Morning practice session या mat session?
Morning fitness session.
Squat या लंजेस?
Squat.
टी या कॉफी? टी। भवानी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको बात करने के लिए और बेस्ट ऑफ लक इस सीजन के लिए और आने वाले मैचेस के लिए, और तुम और हम दबा के खेलेंगे और अपनी टीम को ऊपर तक लेके जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल भाई, थैंक यू भाई साहब।